हरिओम। ओम मन सामर्थ्यदाता श्री Aniruddha आय नमः। मैं आराधना आशीष माहेश्वरी, नासिक उपासना केंद्र। Sadguru श्री Aniruddha Bapu के अनुभव हमें दिन पर प्रतिदिन आते ही रहते हैं। हमेशा Bapu हमें संकटों से बचाते हैं, साथ ही हमारे कुछ अड़चन आ रही है, कुछ परेशानी आ रही है तो हमें मार्ग भी दिखाते हैं और हमारी उन परेशानियों से हमको इतनी आसानी से बाहर निकाल कर लाते हैं कि हम, हमें पता ही नहीं चलता कि हमारे साथ कोई परेशानी थी या हमारे सामने कोई अड़चन आ रही थी। आ, मेरे साथ एक घटना ऐसी हुई कि जब कोविड का कालावधि चल रही थी, यानी दो हज़ार बीस की बात है, जब पहला लॉकडाउन था। मेरा बेटा जयपुर में जॉब कर रहा था महिंद्रा कंपनी में, उसे ऑनलाइन ही जॉब वर्किंग दिया गया था और हम लोग इधर नासिक में थे। तो उस समय लॉकडाउन लगा, तब शुरुआत में ऐसा पता नहीं चल रहा था कि ये लॉकडाउन बहुत लंबा जाएगा। जब एक महीना निकला अप्रैल का, तब तक हमको ऐसा लगने लगा था कि अब शायद लॉकडाउन खुल जाएगा और वापस सब नॉर्मल हो जाएगा। लेकिन जिस तरह से अफवाह फैल रही थी कि कोरोना बहुत बढ़ रहा है तो कुछ बोल नहीं सकते, यानी सभी दूर अनिश्चितता का माहौल था और सब अंदर से घबराए हुए थे कि पता नहीं क्या होगा। लेकिन एक विश्वास था कि हम Sadguru Bapu Aniruddha Bapu की कृपा छत्र में हैं तो हम सब सुरक्षित तो रहेंगे, इतना तो पक्का विश्वास था। लेकिन सामने जो समस्याएं आ रही थी उसका भी हल निकालना था। तो मेरा बेटा जयपुर में था और वहाँ पर वो थोड़ा घबराया हुआ था क्योंकि राजस्थान से ही कोरोना की शुरुआत हुई थी और वहाँ पर थोड़े नियम भी बहुत कड़क लगा दिए गए थे। तो हम लोगों को उसको वापस नासिक बुलाना चाह बुलाना चाह रहे थे, लेकिन वहाँ पर सब गाड़ियाँ भी बंद हो गई थी और कोई भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट चालू नहीं था और यदि जो गाड़ियाँ चालू भी थी तो उसका ई पास वगैरह निकालना पड़ रहा था, प्राइवेट गाड़ियों का भी। और यदि उसको किसी तरह बुलाते भी हैं तो ये मन में ये डर था कि कहीं उसको कहीं से इन्फेक्शन ना हो जाए। लेकिन बहुत हम लोग सोच रहे थे कि क्या किया जाए, क्या किया जाए। लेकिन फिर हमने ये निश्चय किया, उसके पापा ने भी कहा कि नहीं, अब उसको हम अपने पास बुला लेते हैं, तो कम से कम जो हम ये रोज़ टेंशन कर रहे हैं कि वो वहाँ पर क्या कर रहा होगा, क्या खा रहा होगा, कैसे रह रहा होगा, तो उस टेंशन से हम थोड़ा सा बच जाएंगे और हमारे सामने हमारा बेटा रहेगा तो हमें मन में संतुष्टि रहेगी।
तो ये सब सोच के हम लोग गाड़ी का इंतज़ाम करने में लग गए कि हम लोग यहाँ नासिक से बैठे हुए और वहाँ पर हम लोग उसके लिए गाड़ी का इंतज़ाम कर रहे थे। उसे आ, बोला मेरे बेटे आयुष को, तो वहाँ से उसकी कोई इतनी जान पहचान नहीं थी क्योंकि उसको वहाँ जयपुर में आए हुए सिर्फ एक महीना ही हुआ था, तो उसको कुछ ठीक से कांटेक्ट नहीं हो पा रहा था और जिनसे कांटेक्ट हुआ वो लोग यहाँ नासिक तक आने के लिए तैयार नहीं थे क्योंकि जयपुर से नासिक तक का रास्ता बहुत लंबा था। तो बाय रोड भी यदि आते हैं तो 24 से 26 घंटे लगने वाले थे, तो कोई जल्दी तैयार नहीं हो रहा था। कोरोना का समय इस ऐसा ख़राब आया था उस समय कि कोई तैयार नहीं हो रहा था। फिर तभी आ, मेरे मिस्टर को एक परिचित का ध्यान आया कि वो जयपुर में ही रहते हैं। तब उन्होंने वैसे ही उनको फ़ोन लगाया और कहा कि ऐसे ऐसे परिस्थिति है और हमें अपने बेटे को यहाँ वापस बुलाना है, तो यदि गाड़ी का इंतज़ाम हो सकता है तो आप प्लीज़ आप हमको मदद कीजिए। तो उन्होंने भी हमको आश्वासन दिया कि हाँ ठीक है, आ, मैं देखता हूँ यदि गाड़ी का हो सकता है तो। तो उन्होंने वैसे ही हमको शाम में फ़ोन किया कि हाँ मैंने एक गाड़ी वाले को बोला है, तो आप आपके बेटे का नंबर मैं उसको देता हूँ और उससे वो बात कर लेंगे। तो इस तरह से Bapu की कृपा से गाड़ी का तो इंतज़ाम हो गया, लेकिन मन में फिर हमको वही डर था कि जो गाड़ी चलाकर लेकर आएगा उसका वो कोरोना पॉजिटिव निकला तो, या उसको इन्फेक्शन हुआ तो। लेकिन फिर हमने यही सोचा कि नहीं, Bapu है ना, सब संभाल लेंगे। फिर उसके बाद अब समस्या थी कि गाड़ी का पासिंग कैसे निकाला जाए, क्योंकि गाड़ी को ई पास लगने वाला था और वहाँ पर नियम रोज़ बदल रहे थे राजस्थान में कोविड के। तो वहाँ फिर मैंने मेरे भाई लोगों से बात की, मेरे भैया मध्य प्रदेश में रहते हैं, तो मेरे भैया अश्विनी भैया उन्होंने उनसे मैंने बात की कि आपके कोई फ्रेंड हो और कुछ जान पहचान से यदि हो सकता है तो अपने को ई पास करवाना है गाड़ी के लिए। तो उन्होंने बोला हाँ ठीक है, मेरा एक दोस्त है जो एक बड़े अधिकारी हैं, तो मैं उनसे बात करता हूँ यदि कुछ हो सकता है तो। तो वैसे ही उन्होंने फ़ोन पर उनके दोस्त से बात की और Bapu की कृपा से उनका कांटेक्ट वहाँ हो गया जयपुर में और उनकी गाड़ी की पास निकल गई। तो ये भी मतलब Bapu ने हमको ये एक और रास्ता हमारे लिए आसान कर दिया। और जब ये वहाँ से गाड़ी से निकले और उसके बाद ही कुछ घंटे बाद ही जयपुर में वहाँ पर फिर नियम बदल गए थे और किसी को भी ई पास नहीं दी जा रही थी, मतलब वहाँ से बाहर निकलने के लिए ई पास नहीं मिल रही थी। तो ये मतलब Bapu की ही कृपा थी कि हमारा ई पास क्लियर हुआ और फिर नियम बदला और वो ई पास मिलना बंद हुआ। यानी Bapu ने उसकी व्यवस्था इतने अच्छे से कर दी कि गाड़ी भी जो थी वो बहुत अच्छे से उसकी व्यवस्था हो गई तुरंत और ई पास भी उसको मिल गया।
साथी है वो लोग यहाँ नासिक आने के लिए निकल गए। बीच रास्ते बहुत लंबा था, रोड का रास्ता था और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि कोरोना के समय, लॉकडाउन के समय सभी होटल और खाना पीना सभी बंद था। यहाँ तक कि पानी का भी इंतज़ाम नहीं हो पा रहा था। तो मेरा बेटा आयुष जो पानी लेकर आया था तीन चार बॉटल, और उस समय गर्मी का समय था, मई महीना था, तो जितना भी वो पानी लाया था वो ख़त्म हो चुका था। और जब ये लोग आधे रास्ते से ज़्यादा आ गए ने मध्य प्रदेश में जब इंटर हुए तब तक उनका पानी भी ख़त्म हो गया था। जब मुझे ये बात पता चली तो अंदर से थोड़ा चिंता सी हुई कि अरे इनके पास पानी भी अब नहीं है पीने के लिए, कैसे करेंगे, इतना गर्मी का मौसम है। फिर वैसे ही मेरे एक भैया इंदौर में रहते हैं तो उनसे बात की, तो उन्होंने बोला अरे कोई बात नहीं, मेरे पहचान के हैं, वहाँ इंदौर के बॉर्डर पे एक गांव है, वहाँ पर आ, मेरे फ्रेंड हैं, तो उनको मैं बोलता हूँ तो वो खाना और पानी दोनों वहाँ उसको पहुँचा देंगे। तो देखिए मतलब Bapu की लीला ने, Bapu ने मेरे बेटे को पल पल पर मतलब आगे पूरे मार्ग में उसको इस तरह से मदद पहुंचाते गए कि मैंने सोचा भी नहीं था कि इतनी मदद उसको मिलते जाएगी, उसे कोई परेशानी नहीं होगी। क्योंकि लॉकडाउन में इतना सब कुछ लोगों को इतना परेशानी हो रही थी, कोई दुकान खुला नहीं है, खाने पीने का इंतज़ाम नहीं, पानी का नहीं। लेकिन Bapu की कृपा से उसके लिए खाने का पानी का इंतज़ाम भी हुआ। और फिर ऐसे करते हुए वो सुबह आठ बजे नासिक हमारे घर वापस मतलब आ गया वो। और Bapu की कृपा से हमको इतनी खुशी हुई कि वो सुरक्षित वापस आ गया था। और उसके बाद लोगों ने बहुत हमको डरा दिया था कि वो जयपुर से आ रहा है, राजस्थान से आ रहा है, तो उसको आपको क्वारंटाइन करना पड़ेगा और आप उसका टेस्ट करवाइए वगैरह ये वो। तो वैसे तो मुझे पूरा विश्वास था कि मेरे Bapu, मेरे डैड हमें कुछ थोड़ी सी भी आँच नहीं आने देंगे, लेकिन फिर भी हमने लोगों के समाधान के लिए उसका टेस्ट भी करवाया और उसे हमने थोड़े दिन के लिए, पाँच छः दिन के लिए क्वारंटाइन भी रखा। लेकिन Bapu के हम पर इतनी कृपा रही कि उसे थोड़ा सा भी कहीं से कुछ भी इन्फेक्शन नहीं हुआ, उसकी टेस्ट भी नेगेटिव आई। और जो ड्राइवर थे तो वो भी उसको अपने बेटे की तरह सब संभाल कर लेकर आए थे, यानी उसको थोड़ी सी भी परेशानी नहीं होने दी। और जब तक उसको घर नासिक में छोड़ नहीं दिया तब तक वो भी सोए नहीं और उन्होंने पूरा ने उसको अपने बच्चे की तरह ध्यान रखा। तो हमने भी उनको इतना मतलब खुश होके फिर उनको अलग से इनाम भी दिया और उनको धन्यवाद कहा खूब कि ये सब Bapu की कृपा से ही हुआ है और आपने हमारे बच्चे को सुरक्षित हमारे घर तक पहुंचाया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और मनी मन में Bapu को अम्बज्ञ बोल रही थी कि Bapu ने मेरे बच्चे को बहुत सुरक्षित घर तक पहुंचा दिया। हरिओम श्री राम अम्बज्ञ।